हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग। प्राप्ति आईएएस में आप सभी का स्वागत है। सिविल सर्विसेज की तैयारी में मोस्ट इंपॉर्टेंट सेगमेंट जो आपका होता है प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स, हम उसको सॉर्ट आउट करने की कोशिश करेंगे। 2016 से स्टार्ट करेंगे, 2020 तक के सारे हिस्ट्री के क्वेश्चंस जो आए हुए हैं उनको देखेंगे। हिस्ट्री का वेटेज तकरीबन 20% है एग्जाम में, तो उसको देखें। उससे पहले आपके सामने एक इमेज है, ये है प्राप्ति आईएएस श्योर शॉट की स्कीम। देखिए, कई बार क्या होता है, कई बच्चे सालों निकाल देते हैं बट उनका प्री और मेंस नहीं क्वालिफाई होता। किसी का प्री होता है तो मेंस नहीं होता। तो प्राप्ति आईएएस ने अपनी एक न्यू पेडियोलॉजी एंड मेथोडोलॉजी के थ्रू आपकी हेल्प करने की कोशिश की है, जिसमें अभी तक हम पिछले 4 सालों में 100% प्री और मेंस का सिलेक्शन दे चुके हैं। 2.5 लाख रुपीज़ उसके फ़ीस है, जिसमें आपको हम जिम, कैफेटेरिया, लाइब्रेरी और कोचिंग चारों चीज़ें एक साथ प्रोवाइड कराते हैं और आपको हेल्दी एटमॉस्फेयर पढ़ने का देते हैं। 8 आवर्स की आपकी इंटेंसिव स्टडी प्रोग्राम है, जिसमें 4 आवर्स के बैच और 4 आवर्स की सेल्फ स्टडीज़ का प्रोग्राम है जो हमारी लाइब्रेरी में आपको करना है, और आपके साथ एक टीचर और एक मेंटोर परमानेंट लगा रहेगा। अगर आप ऑनलाइन हैं तो आपके लिए 4 आवर्स में कभी भी कोई डाउट आएगा तो टीचर आपके साथ खड़ा होगा, आपको मेंस राइटिंग करने के तरीके बताएगा और आप उसको फॉलो करेंगे। ये एक ऑप्शन है जिसके थ्रू आप अपनी तैयारी कर सकते हैं। फ़ीस 2.5 लाख है। अगर आपका सिलेक्शन नहीं हो पाता तो पूरी फ़ीस रिफंड कर दी जाती है। इसी आइडियोलॉजी के साथ ये चलता है। अगर आपको अधिक जानकारी चाहिए तो नीचे दिए गए नंबरों पर व्हाट्सएप या कॉल करें, अन्यथा दी गई मेल आईडी पे मेल करें। आइए, आईएएस की तैयारी के लिए सबसे इम्पॉर्टेंट होता है इतिहास। अगर हिस्ट्री आप ठीक से पढ़ लेते हैं तो आप ऑलमोस्ट सब कुछ पढ़ लेते हैं। तो हिस्ट्री पढ़ना ज़रूरी है, हिस्ट्री में देरी नहीं की जानी चाहिए, मैं ये मानता हूँ। तो हिस्ट्री के सेगमेंट को पढ़ने के लिए हमने यहाँ से स्टार्ट करना स्टार्ट किया है। देखिए, previous year question paper tackle करना ज़रूरी है, कोई एक्सक्यूज़ इस चीज़ का नहीं है। हम इसको 5 पार्ट में बनाएंगे, तो आप देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा। 5 parts, part 1, part 2, part 3, part 4 ऐसे चलेगा। आज हम पार्ट 1 की बात कर रहे हैं, तो चलिए पार्ट 1 के बारे में बात करते हुए चलते हैं। <clears throat> ये 2016 से 2020 तक के सारे क्वेश्चंस हम टैकल करेंगे। आज जो ईयर चलेगा, previous year history, art and culture and world history से रिलेटेड अगर क्वेश्चन आता है तो उसको मिलाकर 2016। आइए पहला क्वेश्चन पढ़ते हैं। Regarding the taxation system of Krishna Deva Raya, the ruler of Vijayanagar, consider the following statement. The tax rate on the land was fixed depending on the quality of the land. Private owners of the workshop paid an industries tax. भूमि की गुणवत्ता के आधार पर भू राजस्व की दर नियत होती थी। कारखानों के निजी स्वामी एक औद्योगिक कर देते थे। अगर आप एक्सप्लेनेशन ध्यान देंगे, कृष्णदेव राय के टाइम पर लैंड कई कैटेगरी में बटा था और wet dry land. The rate of taxes varied on the type of crop, soil and method. पहला है टैक्स वेरी करते थे, क्वालिटी ऑफ लैंड बिल्कुल मैटर करते थे।
दूसरा, many type of profession tax were also levied. Commercial tax consist और duties, custom manufacture, gauging, house tax, और उसके बाद farm servant, workman, posters, shoe makers. Last point is there, private owners of workshop paid an industries tax. How it is the answer out there? Look, वो लिखा है प्राइवेट ओनर्स भी वर्कशॉप के टैक्स इंडस्ट्रियल टैक्स देते थे। तो इस हिसाब से पहला दूसरा दोनों स्टेटमेंट बेटा इसमें सही हो गया। तो जब पहला दूसरा दोनों स्टेटमेंट या कथन आपके लिए सही हैं तो हम यहाँ पर ये देखेंगे कहाँ पर पहला दूसरा दोनों कथन सही है, वो यहाँ पर है, तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी। आइए अगले प्रश्न पे चलते हैं। With the reference to the cultural history of medieval India, consider the following statement. Siddhas of Tamil region were monotheistic and condemned idolatry, and Lingayats of the Kannada region questioned the theory of rebirth and rejected the caste hierarchy. Tamil क्षेत्र के लोग सिद्धर एकेश्वरवादी हैं और मूर्ति पूजा की निंदा करते हैं। कन्नड़ के लिंगायत पुनर्जन्म के सिद्धांत पर प्रश्न लगाते हैं और जाति अधिक्रम को अस्वीकृत करते हैं। देखिए दोनों चीज़ें सही हैं। यहाँ पे सिद्धसास की बात करेंगे तो मोनोथेस्टिक थे, इन्होंने कंडेम्ड किया मूर्ति पूजा को और बहुत सारी चीज़ें थी। 16वीं 17वीं शताब्दी में ये थे। लिंगायत जो हैं शिव भगवान के वर्शिपर हैं, इन्होंने भी कहा कि रीबर्थ की क्वेश्चन को इन्होंने चैलेंज किया, ब्राह्मण की सुपेरिटी को चैलेंज किया। इन्होंने कहा कोई भी ऐसा नहीं है कि जो यहाँ पे पैदा हुआ वो हाई कास्ट का होगा। तो पहला और दूसरा दोनों स्टेटमेंट बेटा इसमें भी सही माने जाएंगे। तो यहाँ पर भी पहला दूसरा दोनों स्टेटमेंट इसमें सही है, तो इसका भी आंसर होगा ऑप्शन सी। आइए अब अगले अपने क्वेश्चन पे चलते हैं। Banjaras during the medieval period of the Indian history was generally, Banjaras कौन थे? अब देखिए इसमें एलिमिनेशन मेथड के थ्रू भी आप करें तो आप इजीली कर लेंगे। भाई जो भी एक जगह रहता है वही कृषक बन सकता है, तो कृषक ये हो नहीं सकते। वॉरियर वो होते हैं जिनके पास क्षेत्र हो, एरिया हो, वो युद्ध करते हैं। हाँ, सेल्फ डिफेंस की वॉर टेक्निक्स तो बंजारों को आती थी, बट वैसे वो लड़ाई नहीं करते थे, योद्धा नहीं बनते थे, ये भी गलत है। बुनकर या आर्टिशियंस वेवर्स वो होते हैं जो एक क्षेत्र में बैठे रहते हैं। बचा व्यापारी, आप देखेंगे कि बंजारास घूमते हैं हर जगह, तो क्या करते हैं, दूसरों की चीज़ें खरीदते हैं और उनको जाके बेच देते हैं। तो बंजारे जो हैं वो व्यापारी हो सकते हैं। <clears throat> तो यहाँ पे व्यापारी क्वेश्चन का क्वेश्चन सही है। इसके बारे में ये भी कहा गया बंजारास जो हैं बहुत इंपॉर्टेंट थे। अलाउद्दीन खिलजी इनसे कार्य कराता था। बंजारे पहले राजस्थान में थे, फिर कश्मीर, बंगाल, गुजरात, कर्नाटक में फैल गए। आज इनको लामानाज, लंबादी, लाम्बिनी, लंबिनी और गोरमती कुछ भी बोला जाता है। तो ये सब उनके नाम हैं। एग्जाम में फ्यूचर में कभी क्वेश्चन आए तो आपको पता होना चाहिए। इसके लिए इसका आंसर होगा ऑप्शन डी। आप ऑप्शन डी यहाँ पर मार्क कर सकते हैं। अगले क्वेश्चन पे चलिए। सम्राट अशोका के राज्य देशों का विकूटन सबसे पहले किसने किया? तो बेटा जेम्स प्रिंसेप ने किया, सबको पता है। इसमें भी अगर आपने रोमिला थापर या विपिन रोमिला थापर या DN Jha कुछ भी पढ़ी है या Ashoka and the decline of Mauryan empire पढ़ी है तो आपको पता होगा। अब इसमें एलिमिनेशन मेथड के थ्रू कुछ नहीं किया जा सकता। इसमें अगर आपको पता है तो पता है, नहीं पता तो नहीं पता, तो इसकी थ्योरी आपको याद करनी पड़ेगी। जेम्स प्रिंसेप के बारे में ये देख लेते हैं। ब्राह्मी स्क्रिप्ट जेम्स प्रिंसेप ने पढ़ी थी। <clears throat> इन्होंने ब्राह्मी स्क्रिप्ट पढ़ के बताया कि भाई अशोक साहब हैं, अशोक के इंस्क्रिप्शन को 1838 में इन्होंने पढ़ा और उन्होंने हिस्ट्री में अशोक को एक राइटफुल प्लेस दिलाया। इसके बाद स्वदेशी और बायकॉट मेथड पहली बार कब लागू किया गया था? तो जाहिर सी बात है अगर इसमें भी आप एलिमिनेशन मेथड देखें और अगर मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री आपने ठीक से पढ़ी है तो आपको पता चल जाएगा। होम रूल लीग जो है ये बेटा 1916-17 के बाद स्टार्ट हुआ, नॉन कॉरपोरेशन 1920 का मूवमेंट है, साइमन कमीशन 1927 का, और गांधी जी के आने से पहले ये सारी चीज़ें चल रही थी, तो ये बचता है। बंगाल पार्टीशन 1905, तो 1905 के बंगाल डिवीज़न से स्वदेशी और बायकॉट स्टार्ट हुआ। यहाँ हुआ क्या था, <clears throat> 1857 की क्रांति में जब ये दोनों लोग मिलके कार्य कर रहे थे हिंदू मुस्लिम, तो अंग्रेज़ों को लगा कि भाई ये तो बहुत बड़ा इशू हो जाएगा, ये तो बहुत बड़ी दिक्कत हो जाएगी हमारे देश के अखंडता और एकता को अगर ये बना के रखेंगे तो फिर भाई हम यहाँ शासन कैसे करेंगे। इस चक्कर में इनको लगा कि भाई इसको बदलने की आवश्यकता है। तो इन्होंने क्या किया कि बंगाल को, जो पूरा बंगाल था उसको इन्होंने कहा कि इसको बदलने की आवश्यकता है या इसको डिवाइड करने की ज़रूरत है। तो इन्होंने कहा प्रशासन की दृष्टि से हम इसे डिवाइड करते हैं। 1905 में लॉर्ड कर्जन साहब ने ये चीज़ बोली और इसका डिवीज़न स्टार्ट कर दी। इसके डिवीज़न का प्रोसेस चल ही रहा था। इसी टाइम पे रविन्द्रनाथ टैगोर ने एक गाना लिखा जिसे अमार सोनार बंगाल बोलते हैं। ये आगे चलकर बांग्लादेश का इंडिपेंडेंट एंथम, नेशनल एंथम बना और ये इस टाइम पर बहुत ज़्यादा गाया गया। इसके बाद सत्य शोधक समाज किसने गठित किया और इसका <clears throat> क्या पर्पस था? सत्य शोधक समाज ज्योतिराव फूले ने गठित किया और इसका पर्पस देखिए <clears throat> south का है तो जाहिर सी बात है बिहार आदिवासियों से मतलब नहीं, गुजरात से मतलब नहीं, पंजाब से मतलब नहीं, तो बचा महाराष्ट्र। तो महाराष्ट्र से रिलेटेड है पहली चीज़ ये, तो पहला आंसर इसका आप मार्क कर लीजिए महाराष्ट्र। ये इस साल भी पूछा जा सकता है, क्यों, इसके बारे में मैं भी आपको बताता हूँ। <clears throat> आइए इसके एक्सप्लेनेशन पे चलते हैं। सॉरी गला ख़राब है, सॉरी फॉर that. Satyashodhak Samaj जो है ट्रूथ सीकर सोसाइटी बोलते हैं और ज्योतिराव फूले के बारे में पूछा जा सकता है क्योंकि इनके नाम पर टीका उत्सव प्रारंभ किया गया था इसी साल अप्रैल में। 11 अप्रैल को ये पैदा हुए थे, तो 11 अप्रैल को इनके टाइम पर टीका उत्सव स्टार्ट हुआ, वैक्सीनेशन कोविड की, और ये चलता रहा बाबा भीमराव अंबेडकर के 14 अप्रैल 2021 के बर्थडे तक। इसका एम था कि वैक्सीन जो कोविड की है वो ज़ीरो वेस्टेज के साथ लगे और ये बहुत फेमस सोशल थिंकर थे, सोशल एक्टिविस्ट थे, एंटी कास्ट रिफॉर्मर थे महाराष्ट्र के। इनके बारे में बात करोगे तो 11 अप्रैल 1827 को माली के रूप में पैदा हुए। स्कॉटिश मिशनरी स्कूल में इन्होंने एडमिशन लिया, वहाँ से पढ़े। ये पियाने की बुक है, थॉमस पियाने की बुक थी राइट ऑफ मैन, उससे बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस थे। लोअर कास्ट के लिए उन्होंने बहुत काम किया। इनके कुछ मेजर पब्लिकेशन थे जिसमें तीतरी तृतीय रत्ना बहुत इंपॉर्टेंट है, गुलामगिरी बहुत इंपॉर्टेंट बुक है, याचना बहुत इंपॉर्टेंट है, तो गुलामगिरी भी एग्जाम में कई बार पूछी जा चुकी है। रिलेटेड एसोसिएशन में बेटा इन्होंने सत्यशोधक समाज लगाया था जो 1873 में आया। म्युनिसिपल काउंसिल के मेंबर रह चुके हैं। इनको महात्मा का टाइटल दिया था। एक महाराष्ट्र के सोशल एक्टिविस्ट थे विठल राव कृष्ण जी वाडंगर ने, इन्होंने इनको महात्मा की उपाधि दी थी। इन्होंने अपनी खुद की बीवी सावित्रीबाई को भी पढ़ाया और उन्हीं के बाद इन्होंने लिखना पढ़ना सिखाया और फिर एक जेंडर इक्वलिटी के लिए स्कूल भी खोला गर्ल्स का। बाद में वो आता है कि लॉस के चक्कर में वो उसे नहीं चला पाए पूरी तरीके से और इन्होंने बाद में बहुत सारी चीज़ें डाली, बट रिवोल्ट के बाद इनको प्रॉब्लम होने लगी तो इन्हें बंद करना पड़ा। विडो रीमैरिज के लिए बहुत काम किया। ऑर्थोडॉक्स ब्राह्मण के ऊपर इन्होंने बहुत ज़्यादा हस्तक्षेप किया कि आप इस जाति पात की क्यों बात करते हो। इनसे महात्मा गांधी, BR Ambedkar बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस थे। दलित शब्द पहली बार इन्होंने दिया और अनटचेबिलिटी और कास्ट सिस्टम के लिए मूवमेंट के लिए काम करते रहे। 28 नवंबर 1890 को इनकी डेथ हो गई। इसके बाद बेटा अगला है मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड रिफॉर्म। अगर आप पहला लाइन इसमें पढ़ेंगे तो यहाँ पे क्लियर दिखा है कि ये किसके लिए आया था, कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म्स के लिए आया था। ये क्या था, संवैधानिक सुधार के लिए, और कहा गया था 10 साल बाद फ्यूचर के संवैधानिक सुधार भी इसी से किए जाएंगे। तो 10 साल बाद पुनः एक कमेटी बैठेगी जो देखेगी भारतीय को और संवैधानिक अधिकार देने चाहिए कि नहीं। तो आइए इसका एक्सप्लेनेशन भी देख लेते हैं। मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड और सुधार जो है इसमें लिखा हुआ है, देखिए 1918 Edwin Montagu, Secretary of State and Lord Chelmsford Viceroy produce the scheme of constitutional reform. बाकी एक बार इसको ज़रूर पढ़ लीजिएगा क्योंकि ये कुछ ऐसे सेगमेंट्स हैं जो एग्जाम में कई बार पूछे जाते हैं, इनको हम डिनाई नहीं कर सकते। इसके बाद बेटा कंसीडर the following committees. अगर आप इन कमेटीज़ को ध्यान से देखें तो कलकत्ता यूनिटेरियन कमेटी, इसके बाद टैबरनेकले ऑफ न्यू डेस्टिनेशन और इंडियन रिफॉर्म एसोसिएशन। इसमें से पहला जो है वो बेटा हमारा इनके द्वारा स्थापित नहीं किया गया, ये राजा राम मोहन राय द्वारा स्थापित किया गया था, ये गलत है, ये दोनों सही हैं। तो जहाँ पे दूसरा तीसरा मिले वो सही होगा, तो इसका ऑप्शन बी सही होगा। आइए इसका एक्सप्लेनेशन देख लिया जाए। <clears throat> राजा राम मोहन रॉय ने बेटा कलकत्ता यूनिटेरियन एसोसिएशन बनाया था, बाकी इन्हीं के बनाए हुए हैं केशव चंद्र सेन जी द्वारा, तो वो चीज़ आप यहाँ देख सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर टैक्सों की बात की है, इरीपत्ति क्या है, तिन्यूरस क्या है, घटिकास क्या है। देखिए मैं फिर बोलूँगा, अगर आप इतना डीपली विजयनगर एम्पायर में घुसेंगे तो फिर आपको चीज़ें पता चलेंगी, वरना ये खुद या खुदा वाला क्वेश्चन है। इसमें आपको बता दूं कि ऑप्शंस कायदे से ये भी सही है, ये भी सही है, ये भी सही है, बट यहाँ पर कुछ प्रॉब्लम्स हैं, इस लाइन को सही नहीं माना जाता, तो पहला तीसरा सही माना जाता है। तो पहला तीसरा ऑप्शन डी देता है, तो इसको सही माना जाता है। यूपीएससी से पहले कुछ डिबेट चली थी हिस्टोरियंस में, तो उन्होंने बी को भी सही माना था, तो कुछ लोग इसको सही मानते हैं, पर राइट आंसर हमेशा डी रहेगा, तो आप डी को ही फॉलो करिए, डी से ही आपका आंसर करेक्ट माना जाएगा, तो डी इसका करेक्ट आंसर है। आइए इसका एक्सप्लेनेशन भी हम लोग देख लेते हैं क्या है। अगर आप NOS की बुक उठाएंगे तो उसमें क्लियरली लिखा हुआ है कि ये क्या है। कृष्णा रेड्डी ने भी इनके बारे में बात की है। तो दूसरा सही भी हो सकता है, गलत भी हो सकता है, बट हमारे पास कोई भी ऑप्शन नहीं है कि हम क्या करेंगे। तो हम जाहिर सी बात है दूसरे को गलत कर देंगे, तो हम पहला और तीसरा ही लेके चलेंगे। देखिए पहला दूसरा तीसरे का तो कोई ऑप्शन है ही नहीं, दूसरा तीसरा एक साथ सही हो नहीं सकता, सबसे ज़्यादा सटीक पहला और तीसरे ही है, तो हम पहले तीसरे को सही मान लेते हैं। <clears throat> इसके बाद अगला है मिडिवल इंडिया में अरघट्टा क्या था। अरघट्टा फिर मैं बोलूँगा पर्शियन शब्द है। अगर आप NCERT class 8 की उठाएंगे तो आपको वहाँ पर्शियन वोकेबलरी में ये वर्ड मिल जाएगा। अरघट्टा एक व्हील होता था बेटा, उसमें आपने देखा होगा इस तरीके का व्हील होता है, इस तरीके का उसमें चक्री लगी होती है जिससे पानी घूमता है, तो ये पानी घूमते हुए आगे गिरता जाता है, करता रहता है, तो इसका ऑप्शन सी करेक्ट माना जाता है। अरगट्टा एक पर्शियन वर्ड है जो वाटर व्हील की बात करता है। वही चीज़ यहाँ पर भी लिखी है, इसको आप यहाँ से देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा। इसके बाद अगला है क्या with the reference of cultural history memorize कौन करता था और कौन उनको गाता था। तो श्रमणास जो हैं वो ब्राह्मण थे जो घूमते थे, श्रमण थे जो घूमते रहते थे। परिवज्रिका अलग है, अग्रहारिका अलग है, तो मागध बचता है जो इसका ऑप्शन हो सकता है, तो इसका राइट ऑप्शन होगा डी मागध। आइए इसके एक्सप्लेनेशन के थ्रू भी इसको देख लेते हैं। देखिए इसका एक्सप्लेनेशन आपको बताता है कि मागध जो हैं ये गाना गाते थे, श्रमणास जो थे ये सीकर थे और साधु थे, अग्रहारिका जो थे ये लैंड चैरिटी में मिलता था ब्राह्मणों को वो थे, परिवज्रिका वो थे जो एक दूसरे के साथ नहीं रहते थे, इनका मतलब था घुमक्कड़, सन्यासी जो घुमक्कड़ होते थे वो। इसके बाद 1907 की सूरत स्प्लिट का प्रमुख कारण क्या था, इसके बारे में बात करनी है। देखिए 1907 की सूरत स्प्लिट की पहले बात करेंगे। कम्युनलिज्म 1909 की बात है, ये यहाँ पर नहीं आएगा तो ये काट दीजिए। Extremist lack faith in the capacities ये माना जा सकता है। फाउंडेशन ऑफ मुस्लिम लीग 1905 और 6 की बात है, ये नहीं माना जा सकता। अरविंदो घोष इनेबिलिटी ये नहीं माना जा सकता कि कोई भी नेशनल लीडर जो था वो सुपर कैपेबल था किसी भी काम को करने के लिए। हाँ, मॉडरेट और एक्सट्रीमिस्ट में लड़ाई थी, ये दोनों एक दूसरे के मेथड से सहमत नहीं थे। 1906 में ही बंटवारा हो जाता, बट उस टाइम पे दादा भाई नौरोजी को बैठा दिया गया तो पार्टीशन रुक गया। अगली इवेंट जब हुए तो यहाँ पर ये राय या तिलक को बैठाना चाहते थे, एक्सट्रीमिस्ट मॉडरेट चाहते थे कि वो घोष साहब बैठें, तो बस यहीं पर थोड़ी लड़ाई हो गई और अरविंदो घोष को प्रेसिडेंट बना दिया गया और बस सूरत स्प्लिट हो गई। और जब सूरत स्प्लिट हुई तो इसमें इन सबको बाहर भगा दिया गया और मॉडरेट सिर्फ रह गए। इसके बाद सर स्टेफोर्ड क्रिप्स की योजना किया थी कि द्वितीय विश्व युद्ध के बाद क्या होगा। तो देखिए कभी भी ब्रिटेन ने नहीं कहा कि वो पूर्ण स्वतंत्र करेंगे, कभी भी उन्होंने नहीं कहा कि दो भागों में विभाजित करेंगे, इन्होंने कभी नहीं कहा कि इनको शर्त के साथ गणतंत्र बना के राष्ट्रमंडल देंगे, इन्होंने ये कहा डोमिनियन स्टेटस देंगे। तो ये एकदम नोन है, अगर आप हिस्ट्री ध्यान से पढ़ेंगे तो ऐसे क्वेश्चंस आपको तुरंत पता चल जाएंगे। देखिए क्रिप्स ने India setting up an dominion, पहली लाइन ही में आपका लिखा हुआ है, तो वहीं से आप देख लीजिएगा। बाकी अगर आपको करना है तो मैं 2 सेकंड के लिए रोक ले रहा हूँ, आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए।
अगला क्वेश्चन है, प्राचीन भारत में कौन सी पुस्तकों में शुंग राजवंश के संस्थापक के पुत्र की प्रेम की कहानी है? अब यहाँ पर आपको अगर पुत्र का नाम पता है तो आपको पता है, या कालिदास के बारे में कुछ पता है तो पता है। पहली चीज़, इनका पुष्यमित्र शुंग फाउंडर थे शुंग वंश के, पुष्यमित्र शुंग, ठीक। और इनके पुत्र का नाम था अग्निमित्र। अग्निमित्र इनके सन का नाम था और इन्होंने प्यार किया था मालविका से, एक कोर्टिशियन थी मालविका, मालविका से इन्होंने प्यार किया था। तो इसका ऑप्शन हो गया मालविका अग्निमित्रम, जो कालिदास द्वारा लिखी गई है। देखिए कालिदास इस साल भी एग्जाम में पूछे जा सकते हैं क्योंकि उनके बारे में बहुत चीज़ें चल रही थी। तो कालिदास ने 3 प्ले लिखे, मालविका अग्निमित्रम, विज्ञान शकुंतलम, विक्रमोर्वशीयम। कालिदास ने 2 एपिक पोएम लिखी, रघुवंशम और कुमार संभवम। कालिदास ने 2 पोएम्स भी लिखी हैं, ऋतु संहारा और मेघदूता, और ये बहुत इंपॉर्टेंट बुक है इनकी। इसके बाद अगला है कि आप रिलीजियस हिस्ट्री देखिए, concept of Bodhisattva in the central of Hinayana sect of Buddhism. Bodhisattva is the compassionate one on the way to enlightenment. Bodhisattva delays achieving his own salvation to help all sentient being on their path to it. जैसे बात बोधिसत्व बौद्ध मत हीनयान संप्रदाय की परिकल्पना है। बोधिसत्व अपने प्रदोष के मार्ग पर बढ़ता हुआ करुणामय है। बोधिसत्व समस्त सचेतन प्राणियों को उनके प्रबोध के मार्ग पर चलने में सहायता के लिए स्वयं के निर्माण को विलंबित करता है। दूसरा तीसरा सही है, पहला गलत है, क्योंकि जब आप NCERT 12th standard उठाएंगे तो उसमें ही महायान बुद्धिस्ट की शाखा में ये सारी चीज़ें दी गई हैं। तो पहली लाइन इन्होंने गलत की है, बाकी सब ठीक है। इसीलिए कहा जाता है बेसिक NCERT आपको पढ़नी पड़ेगी। ये लाइन गलत है, बाकी ये दोनों सही हैं, तो दूसरा और तीसरा सही है, तो यहाँ पे आ जाएगा ऑप्शन बी। अगली लाइन आइए, क्या कॉमन है हिस्टोरिकल प्लेस अजंता और ममलापुरम में? तो महाबलीपुरम और अजंता में क्या इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, इसके लिए अगर आप NCERT उठा लेंगे, न्यू वाली या नितिन सिंघानिया उठा लेंगे, तो उसमें लिखा हुआ है, पेज नंबर मैंने आपको डाल के दे दिए हैं। अगर आप इसको ध्यान से देखें तो आपको सारी डिटेल्स मिल जाएंगी। अब यहाँ पर क्या लिखा है आप ध्यान से देखिए। यहाँ पर पहला है पीरियड, दूसरा रिलीजन, तीसरा रॉकट। तो यहाँ पर पीरियड है 2000 से 650 और अजंता का महाबलीपुरम का 7 से 8 सेंचुरी। यहाँ पर केव है बुद्धिस्ट, वहाँ पर हिंदू, रॉकट रॉकट दोनों हैं। तो यहाँ पर जाहिर सी बात है तीसरा स्टेटमेंट सही है, रॉकट हैं सारे, तो यहाँ पर रॉकट इंपॉर्टेंट है, तो तीसरा स्टेटमेंट सही है, ऑप्शन 3 सही है, तो यहाँ पर ऑप्शन बी इसका करेक्ट माना जाएगा, बाकी कोई नहीं। आइए अब इसके अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। इसका अगला क्वेश्चन सेगमेंट में कोई नहीं है। अगला सेगमेंट हमारा 2017 का पेपर होगा, जो मैं आपको नेक्स्ट पार्ट 2 में दूंगा। अगर आपको ये वीडियो यूज़फुल लगता है, आप इसको आगे देखना चाहते हैं, तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करिए और अधिक से अधिक शेयर करके लोगों तक पहुंचाइए। आज के लिए इतना ही। God bless you all. जय हिंद, वंदे मातरम।